ऑलराइट गाइस, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो फाइनली यहाँ पे Tokyo Revengers का न्यू एपिसोड आ चुका है। कल रात में 12 बजे ही आ गया था एपिसोड और मैंने रात में ही एपिसोड देख लिया था, बट फिर यार रात में जागना थोड़ा मुश्किल हो रहा था यार, थोड़ा कोल्ड वगैरह हो रहा था मेरे को, इस वजह से मैं उठा। और फिर यार आपको पता होगा यार, अगर आपको कभी कोल्ड हुआ है तो उसकी जो मेडिसिन होती है उसमें काफ़ी ज़्यादा नींद की दवाई होती है। तो यार अभी थोड़ी देर पहले उठा था मैं, थोड़ा चाय वाय पी मैंने, नाश्ता वाश्ता किया, सोचा चलो यार ठीक है अब यार काम पे बैठते हैं थोड़ा, है कि नहीं। तो चलिए फिर ये वीडियो शुरू कर लेते हैं और बाकी बातें वीडियो के एंड में कर लेंगे। एपिसोड की शुरुआत में यहाँ पे हमें इजाना और किसकी का सीन दिखाया जाता है और हमें बताया जाता है कि इजाना ने किसकी का बॉडी डबल प्रिपेयर करके रखा था, यानी कि किसकी की जगह उसके जैसे दिखने वाले किसी को अरेस्ट करा दिया गया है क्योंकि उसने एक क्राइम किया है, यहाँ पे उसने एमा के ऊपर हमला किया है, ठीक है, वो भी एक जानलेवा हमला। किसी की ये कहता है कि मेरे को एक चीज तो समझ आ गई है माइकी के बारे में, एक लीडर बनने के लिए हमें दिमाग की जरूरत नहीं होती, लुक्स की जरूरत होती है, और माइकी के पास तो काफी कमाल के लुक्स है एक लीडर बनने के लिए। तो टोमान में जो लोग अभी शामिल है उन लोगों के साथ उसे नहीं होना चाहिए, वो उसके पोटेंशियल को खत्म कर देंगे, इसलिए मेरे को खुद आगे बढ़ना पड़ा और अपने हाथ गंदे करने पड़े। तो यहाँ पे किसी की भाई सारे के सारे अपने जो क्राइम्स होते हैं उनको एक्सेप्ट करता है। वो बताता है कि उसने खुद कियोमासा की मदद से ड्रैगन के ऊपर अटैक करवाया उसको जान से मारने के लिए, लेकिन फिर उस समय किसी ने इंटरफेयर कर दिया, वो और कोई नहीं था बल्कि टाकेमिची हानागाकी था। उसके बाद उसका प्लान था वालहाला नाम की गैंग को बनाने का और उसने सोचा था कि वो माइकी को उस गैंग का लीडर बनाएगा, लेकिन उसके बाद केस के बाजी ने अपनी टांग अड़ाई और इसी वजह से उसने काजुटोरा का इस्तेमाल करके बाजी को मरवाने की कोशिश की। तो किसी की ये कहता है कि जो भी मेरे काम में टांग अड़ाएगा भाई उसको तो जान से मारना ही पड़ेगा, वो ऐसे जिंदा नहीं बच सकता। इजाना ये कहता है कि लेकिन मेरे को एक बात समझ नहीं आई कि तुमने अपने खुद के हाथ क्यों गंदे किए, तुम किसी और का इस्तेमाल करके भी तो एमा के ऊपर हमला करवा सकते थे, ऐसा क्या हो गया जो तुमने खुद ही उसके ऊपर हमला कर दिया भाई। तो किसी की कहता है कि यार मैंने अभी अभी तुम्हारी खुद की सिस्टर को मारा है और तुम्हें बस इसकी पड़ी हुई है, तुम्हें उससे कोई लेना देना नहीं है। तो इजाना यहाँ पे कहता है कि वो मेरी सिस्टर नहीं है, मैंने भले उसे कहा था कि मैं उसके लिए वापस आऊंगा, लेकिन फॉस्टर होम में मैं अकेला था, 10 साल मैंने वहां पे बिताए और वहां पे सिर्फ एक ही इंसान मेरे से मिलने आया जो कि था शिनिचिरो सानो। उस समय सिर्फ वही एक इंसान था जिसने मेरे को सपोर्ट किया, तो इसी वजह से जिन लोगों को भी शिनिचिरो पसंद करता था उन सबको मैं जान से मार डालूंगा सिवाय मेरे। तो टोमान अब तुम्हारा हो चुका है किसी की, अब तुम मेरे को किसी भी तरीके से इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। तो यार इन दोनों की तो अच्छी खासी बन रही है, है ना। और आप जानते हैं कि किसी की कितना खतरनाक दिमाग का है, वो अलग-अलग आइडियाज लगाया जा रहा है। ताकेमिची तुम सोच लो यार कितना टाइम से कोशिश कर रहा है यार सब कुछ ठीक करने की, लेकिन किसी की ही एक जड़ है इन सब चीजों की जो कि कुछ भी पूरा नहीं होने दे रहा है। अगर किसी की एक टाइम ट्रैवलर है तो वो फ्यूचर में मर चुका है, वो अब फ्यूचर में नहीं जा सकता, और फ्यूचर में नारुतो भी मर चुका है जिस वजह से टाकेमिची अब फ्यूचर में नहीं जा सकता। तो ये दोनों अब एक फाइनल शोडाउन में है, है ना? वही दूसरी ओर हमें हॉस्पिटल का सीन दिखाया जाता है और इधर ड्राकन आ चुका होता है, उसने एमा की बॉडी देख ली होती है। उसको पहले तो यकीन नहीं होता कि ये हो क्या रहा है, किसी तरीके का मजाक है क्या? तो भाई उसको यकीन नहीं होता कि एमा की डेथ हो चुकी है। वही माइकी भी बाहर भाई काफ़ी डिप्रेस होकर बैठा होता है। टाकेमिची उसके पास आके बैठता है और वो बोले भी क्या। तभी ड्राकन रूम के अंदर से बाहर आता है और वो ये कहता है कि हे माइकी, एक मिनट के लिए मेरे साथ बाहर चलोगे, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। तो ये दोनों बाहर जाते हैं, टाकेमिची भी उनके पीछे जाता है और ड्राकन पूछता है कि बताओ मेरे को हुआ क्या, ये कैसे हुआ ये? यहाँ पे भाई ड्राकन माइकी को भाई पंच मारना शुरू कर देता है क्योंकि माइकी यहाँ पे खुद शॉक में होता है और वो कुछ बोल नहीं पाता। ड्राकन उससे बार बार यही पूछता है कि हुआ क्या, बताओ मेरे को। उसको काफी गुस्सा आता है तो वो माइकी पे पूरा गुस्सा निकालता है, लेकिन टाकेमिची यहाँ पे रोने लग जाता है, वो नीचे बैठ जाता है, वो ड्राकन से माफी मांगता है और वो ये कहता है कि इन सब के पीछे मेरा हाथ है। हम लोग माइकी के भाई शिनिचिरो की ग्रेव पे गए थे, तभी हमारा सामना इजाना से हुआ। तो माइकी ने मेरे को कहा था कि एमा को वहां से कहीं दूर लेके जाओ। उस समय एमा मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, तो अभी तुम गलत बंदे के ऊपर हाथ उठा रहे हो, तुम्हें मेरे को मारना चाहिए। लेकिन उसके बाद भी ड्राकन यहाँ पे माइकी को मारता रहता है और वो ये कहता है कि तुमने ये गैंग हम सबको प्रोटेक्ट करने के लिए बनाई थी, क्यों है ना। यहाँ पे टाकेमिची ड्राकन को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन भाई ड्राकन यहाँ पे काइंड ऑफ मेरे को रियलाइज हुआ थोड़ा कि ठीक बात बोल रहा है। भले माइकी भी एक इंसान है, वो सबको नहीं बचा सकता, लेकिन ड्राकन ये कहता है कि पाचिन भी अरेस्ट हो गया, जिसके बाद बाजी भी मर गया, काजुटोरा को भी अरेस्ट कर लिया गया और अब एमा। तो यहाँ पे ड्राकन को काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है क्योंकि आपको याद होगा यार, इन लोगों ने जब गैंग की शुरुआत की थी तो माइकी को पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी थी और उसकी जिम्मेदारी थी सबको प्रोटेक्ट करने की, सारे लोगों को एक साथ लेके चलने की, बट ऐसा नहीं हो पाया। काफी लोग इनके गैंग से जा चुके हैं जो कि पुराने लोग हुआ करते थे। यहाँ पे ड्राकन भी रोने लग जाता है एमा के बारे में सोच के और टाकेमिची ये कहता है कि हे ड्राकन, तुम ऐसे नहीं हो, मुझे पता है कि तुम इससे आगे बढ़ सकते हो, तुम एक्सेप्ट कर सकते हो जो भी हुआ। तो जब वो यहाँ पे एमा के बारे में सोचता है तो उसको हीना की याद आती है, हिनाटा की याद आती है और वो ये सोचता है कि वो ऐसा बोल भी कैसे सकता है कि इन सब चीज़ों को एक्सेप्ट करे, कैसे एक्सेप्ट कर सकता है वो, जबकि टाकेमिची खुद यहाँ पे हिनाटा को बचाने के लिए इतनी बार टाइम ट्रेवल कर चुका है, अपनी पूरी जी जान लगा रहा है वो अपनी गर्लफ्रेंड को बचाने के लिए। तो भाई अब ये सोचने वाली बात है कि माइकी और ड्राकन दोनों के दोनों कैसे एमा को भूल सकते हैं, कैसे वो ये चीज़ एक्सेप्ट कर सकते हैं, है कि नहीं? ये काफ़ी ज़्यादा बुरी बात है। दूसरी ओर हमें यहाँ पे टोमान की मीटिंग का सीन दिखाया जाता है क्योंकि इनका टाइम हो चुका होता है बेसिकली यहाँ पे लड़ने का, अ, टेंजुकू के साथ जो इनका होने वाला है फाइनल फाइट। तो ये लोग सब फोन करने की कोशिश कर रहे होते हैं टाकेमिची को, कैप्टन को, यानी कि ड्राकन और माइकी को, लेकिन इनके फोन वगैरह स्विच ऑफ आ रहे होते हैं। तभी यहाँ पे इनोई आता है और वो यही बताता है कि बहुत बुरी चीज हुई है। दूसरी ओर हमें माइकी और टाकेमिची का सीन दिखाया जाता है और यहाँ पे माइकी अभी भी शॉक में होता है, वो कुछ नहीं बोलता। तो टाकेमिची कहता है कि मुझे पता है कि ये समय इस चीज का नहीं है, लेकिन तुम्हारे ऑर्डर्स के बिना हम टेंजुकू से आज लड़ाई नहीं कर पाएंगे। आज हमारी लड़ाई है उनसे। किसकी? जिसने एमा को मारा, वो बहुत बुरा इंसान है, जितना मैं उसको जानता हूँ उसने ये सब इसलिए किया क्योंकि वो जानता था कि वो पकड़ा नहीं जाएगा, तो इसलिए मैं टेंजुकू से लड़ने जा रहा हूँ, फिर चाहे मेरे को अकेले ही क्यों ना लड़ना पड़े। तो टाकेमिची यहाँ से निकल जाता है। वही दूसरी ओर वो देखता है कि हिनाटा भी भाई भागते भागते आ रही होती है हॉस्पिटल के अंदर, तो वो जाता है उस रूम के पास, जब देखता है तो हिनाटा भी बहुत ज्यादा रो रही होती है, ड्राकन भी अलग भाई अपना रो रहा होता है। और एमा एक काफी अच्छी कैरेक्टर थी जिसके बारे में हमें ज्यादा डिटेल में नहीं बताया गया था, भले ही सीजन थ्री काइंड ऑफ उसके ऊपर ही डेडिकेटेड था क्योंकि उसकी बैकग्राउंड स्टोरी हमें थोड़ी दिखाई गई थी, लेकिन हमें नहीं पता था उसकी डेथ हो जाएगी, है कि नहीं। तो हिना भी काफ़ी रो रही होती है, उसको यकीन नहीं होता कि उसकी दोस्त कैसे मर सकती है, उसकी बेस्ट फ्रेंड थी वो काइंड ऑफ। यहाँ पे टाकेमिची थोड़ा उसका ध्यान बढ़ाने की कोशिश करता है, तो भाई हिनाटा को गुस्सा आता है काफ़ी ज़्यादा। वो कहती है कि मजाक का समय नहीं है, लेकिन जब वो यहाँ पे आती है तो वो देखती है कि भाई टाकेमिची खुद यहाँ पे भाई रो रो के बेहाल हो रखा होता है, है कि नहीं। टाकेमिची बताता है कि जब वो डिपार्टमेंट स्टोर में काम किया करता था तो वहाँ पे एक छोटा बच्चा खो गया था, तो उसका ध्यान बटाने के लिए उसने ये सब किया था, अ, अपनी उंगलियों पे मार्किंग्स बना के उसका ध्यान बटा रहा था वो, लेकिन उसके बाद वो और भी ज़्यादा रोने लगा था। तो ये है उसकी असलियत, 26 साल का बुढ़ा आदमी जो कि एक नंबर का बेवकूफ़ है, जो कि कुछ भी नहीं कर सकता। यहाँ पे टाकेमिची अपने आप को कोसने लग जाता है यार। तो वो ये कहता है कि अभी भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि मैं कर सकता हूँ, तो मैं वो ही करने जा रहा हूँ। तो टाकेमिची यहाँ से निकल जाता है और वो ये कहता है कि फिर आज चाहे मैं मर क्यों ना जाऊँ लेकिन मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा। तो चलो अब ये खेल खत्म करते हैं किसकी। तो जब यहाँ पे टाकेमिची हॉस्पिटल से बाहर आता है तो चिफुयु उसका वेट कर रहा होता है बाइक के ऊपर, उसे पिकअप करने के लिए आया होता है वो, और वो ये कहता है कि सबके सब लोग वेट कर रहे हैं। तो चिफुयु और टाकेमिची दोनों के दोनों यहाँ पे सीढ़ियों पे खड़े हो जाते हैं और ये लोग यहाँ पे इन सबका ध्यान खींचने की कोशिश करते हैं, लेकिन भाई ये सारे के सारे गैंग मेंबर्स है, डिलिंक्वेंट्स है, तो ये घंटा किसी की बात नहीं सुनेंगे सिवाय माइकी या ड्राकन के। तो जब यहाँ पे चिफुयु बताता है कि हमारे लीडर की सिस्टर की डेथ हो चुकी है तो ये सबके सब शॉक हो जाते हैं और फिर सीरियसली सुनना शुरू कर देते हैं। तो ये लोग भाई चिंतित होते हैं कि इनके लीडर और कैप्टन मतलब वाइस कैप्टन कैसे है। तो चिफुयु बताता है कि इसी वजह से आज हमारे लीडर और वाइस लीडर नहीं आ सकते लड़ाई में। जिसके बाद ये लोग हार मान जाते हैं और ये लोग कहते हैं भाई बिना हमारे दो टॉप गाइस के हम लड़ेंगे कैसे, हमारी तो वाट लग जाएगी। तो इन्होंने भी कहता है कि इसका मतलब ये है कि आज हमें नहीं लड़ना चाहिए और बैक आउट कर देना चाहिए, ये लड़ाई का समय नहीं है, वरना जितने हम लोग बचे हैं वो भी खत्म हो जाएंगे, पहले इतने सारे लोग घायल पड़े हुए हैं। तो टाकेमिची ये कहता है कि हाँ मैं मानता हूँ कि ये बात सच है, लेकिन टोमान आज ही टेंजुकू से लड़ेगा। तो इन सब लोगों को काफी गुस्सा आता है। ये लोग यही कहते हैं कि भले तुम फर्स्ट डिवीजन की कैप्टन हो, लेकिन यहाँ पे हमारे लीडर बनने की कोशिश मत करो, हमें ऑर्डर वगैरह नहीं दे सकते तुम, हट हम जा रहे हैं यहाँ से। तो ये लोग यहाँ से भागना शुरू कर देते हैं, जिसके बाद इनको पता ही था ये सब होने वाला है, लेकिन फिर भी टाकेमिची तो पीछे नहीं हट सकता। वो ये सोचता है कि उसको भले अकेले क्यों ना जाना पड़े लेकिन वो जाएगा। तो चिफुयु भी उसके साथ होता है, आकुन भी सामने आता है और वो कहता है कि ये तो हमेशा की बात है टाकेमिची, मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम दोनों अकेले नहीं हो, और वैसे भी टाकेमिची ही तो है जो कि कभी भागता नहीं। तो ये सुन के भाई बाकी के जो गैंग मेंबर्स होते हैं उनको काफी <laughs> अमेजिंग फील होता है, क्योंकि भाई सारे के सारे लोग पिट के जब पड़े होते हैं फील्ड में तब सिर्फ और सिर्फ टाकेमिची होता है जो कि पिट पिट के भी उठ के खड़ा होता रहता है और और भी ज्यादा मार खाता है, जो कि एक मोटिवेशन है बाकी लोगों के लिए। जिसके बाद ये सबके सब लोग यहाँ पे रुक जाते हैं और टाकेमिची की जो खुद की गैंग होती है 5 लोगों की, वो तो यहाँ होते ही हैं। तभी पीछे से कोई आता है जो कि बोलता है कि वैसे भी ये बंदा टाकेमिची ऐसी कोई लड़ाई लड़ता ही नहीं जिसमें ये जीत सके। तो ये बंदा और कोई नहीं बल्कि स्माइली होता है और हमें दिखाया जाता है कि भाई स्माइली और एंग्री दोनों के दोनों यहाँ पे आ चुके होते हैं, छुप के हॉस्पिटल से निकल गए होते हैं। वहीं साथ में मित्सुया भी आ चुका होता है और वो ये कहता है कि तुम इन दोनों को भी ले चलो अपने साथ, क्योंकि यहाँ पे भाई एंग्री और हकाई दोनों के दोनों अच्छी फॉर्म में होते हैं और एंग्री ये कहता है कि टाकेमिची तुम्हें टोमान का भार अकेले उठाने की जरूरत नहीं है। इनोई वाले कहता है तुम लोगों के दिमाग फिर गए हैं क्या? तो शिफुई ये कहता है कि अगर हम अभी भाग जाएंगे तो टोमान की वाट लग जाएगी, इसलिए टोमान की रेपुटेशन बचाने के लिए हमें आज प्रूव करना पड़ेगा कि हम ऐसे क्यों हैं। तो ये सबके सब लोग यहाँ पे मोटिवेट हो जाते हैं और टोमान टोमान चिल्लाने लग जाते हैं। ये लोग यही कहते हैं कि सब लोग टोमान से काफी ज्यादा प्यार करते हैं। यहाँ पे टाकेमिची ये कहता है कि मैं एमा और बाजी को भी बचाऊंगा। अब भले यार एमा और बाजी दोनों के दोनों मर चुके हैं, तो टाकेमिची ये कहता है कि अगर मैं ऐसी अजीबोगरीब चीजें कर सकता हूँ जैसे कि टाइम ट्रेवल करना, तो फिर तो कुछ भी नामुमकिन नहीं है। और उसके लिए सबसे पहले मुझे टेंजुको को हराना होगा, इजाना की वाट लगानी होगी और टेटा किसी का किस्सा खत्म करना पड़ेगा। तो ये सब के सब लोग यहाँ पे चिल्लाते हैं और लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। अब ऐसा लगता है यार जो नेक्स्ट एपिसोड होगा हमारा उसके अंदर काफी तगड़ी फाइट होगी और इसमें हमारा एक एंड क्रेडिट सीन भी है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे उसी पोर्ट का हमें सीन दिखाया जाता है जहाँ पे इजाना ने इन सब लोगों को लड़ाई के लिए बुलाया था। अब यार लेकिन ऐसा लगता है यहाँ पे इजाना के चेहरे पे काफी खून लगा होता है और ऐसा लगता है कि यहाँ पे लड़ाई खत्म हो चुकी है या फिर शायद शुरू हो चुकी है। और वो ये कहता है कि आज इसी जगह हम इतिहास बदलेंगे। तो ये यहीं तक का सीन था, ठीक है। अब मुझे नहीं पता है नेक्स्ट एपिसोड में क्या होगा, मैंने मांगा तो नहीं पढ़ रखी है Tokyo Revengers की, बट शायद आप लोगों ने पढ़ी हो, स्पॉयलर्स मत देना। जिन्होंने नहीं पढ़ रखी वो मेरे को बताना कि आपको क्या लगता है नेक्स्ट एपिसोड में क्या होगा और क्या सच में कोई ऐसा तरीका हो सकता है कि टाकेमिची एमा और बाजी को बचा सके। तो यार आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, Subscribe कर लो अगर चैनल पे नए हो या फिर पहली बार मेरे चैनल पे आए हो तो, ठीक है। वीडियो पसंद आई हो तो मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को Subscribe करना मत भूलेगा। और अगर आप मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरे पेज की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।